Hello friends, please subscribe our channel, like this video and share with your friends. और हाँ, बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए जिससे कि आपको हमारा जो वीडियो है वो टाइम पर मिल जाए और जब भी, भी हम लाइव हो तो अब आपके पास नोटिफिकेशन मिल जाए जिससे कि आप हमारा लाइव क्लास भी अटेंड कर पाएँ। इस वीडियो में हम kurtosis एंड skewness के बारे में पढ़ेंगे, जो दो मेजर कंपोनेंट है स्टैट्स के। सबसे पहले हम देखते हैं skewness या विषमता जिसको हम हिंदी में बोलते हैं वो क्या है। देखिए, हमारे पास एक कर्व होता है, एनपीसी कर्व जिसे हम बोलते हैं, जिसको हम अपने आने वाली वीडियोस में कवर करेंगे कि एनपीसी क्या होता है। ये हमारा एनपीसी कर्व है जिसे हम नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व या सामान्य वक्रता कर्व भी बोलते हैं। जो विषमता होती है और kurtosis होती है, यानी कि skewness एंड जो kurtosis दोनों चीज़ें वो हमारे इसी कर्व से रिलेटेड होती हैं। अब skewness क्या होती है? फर्स्ट है विषमता का अर्थ वक्र के मध्य बिंदु के दोनों तरफ आवृत्तियों के वितरण से है। ये हमारा एनपीसी कर्व है, इसका ये मिड पॉइंट है जो ब्लैक लाइन से हमने शो किया है। इसके दोनों तरफ यानी कि left साइड और right साइड कितनी आवृत्तियां वितरित हैं उससे हम कह सकते हैं कि ये हमारा कर्व जो है वो Skewed है या नहीं है, या किस टाइप की skewness अगर इसमें है तो वो किस टाइप की skewness है, उससे पता चलता है जितनी आवृत्तियां left या right पे इसके वितरित रहती हैं। Skewness is a measure of asymmetry और symmetry of a data distribution. जो skewness होती है वो असिमेट्रिक और, और सिमेट्रिक जो भी डेटा डिस्ट्रीब्यूशन है वो बताती है। असिमेट्रिक माने होता है असममित और सिमेट्रिक माने होता है सममित। मतलब सममित का अर्थ है जैसे कि अभी हमें यहाँ पर जो कर्व दिखाई दे रहा है वो जैसा left साइड से दिख रहा है वैसा ही right साइड से है। मतलब ये जो बीच वाली लाइन है, इसकी जो ब्लैक लाइन है, उससे अगर हम देखें तो ये मिरर इमेज बना रहा है left की right पर या right की left पर, मतलब दोनों तरफ से ये समान है। पर अगर हमारा जो कर्व है वो कुछ ऐसे करके हो जाए जिसमें अगर हम अपनी सिमेट्री लाइन कहीं ड्रॉ करना चाहें तो वो नहीं हो पाए, तो ऐसे कर्व को हम असिमेट्रिक कर्व बोलेंगे। तो सिमेट्री कर्व है या असिमेट्रिक है, इसी चीज़ को हम skewness में देखते हैं कि हमारा कर्व कैसा है। अब इसका नेक्स्ट पॉइंट है, a distribution और data set is symmetric if it looks the same to the left and right of the centre. अगर जो हमारा कर्व है, एनपीसी है, वो right और left साइड से दोनों साइड से सेम दिख रहा है तो वो हमारा Symmetrical curve कहलाएगा। जैसे कि हमने यहाँ पर आपको दिखाया है, ये जो हमारा ब्लू से कर्व दिख रहा है ये हमारा Symmetrical curve है क्योंकि ये बोथ साइड पर सेम है, इसकी दोनों टेल्स सेम है, यानी कि ये मिरर इमेज बना रही है। ये जो लाइन है इसकी लाइन ऑफ एक्सिस से अगर हम देखें तो ये दोनों तरफ सिमेट्रिक आ रहा है। अब ऐसा कर्व जो दोनों तरफ सिमेट्रिक नहीं आता वो असिमेट्रिक कर्व कहलाता है। तब हमारे सेट में हम कहेंगे कि इस जो भी डिस्ट्रीब्यूशन है, डेटा है, वो Skewed है। ये हमारा नॉन Skewed curve है, यहाँ पर हमारे को कोई भी skewness नहीं मिल रही है। ठीक है, इसकी skewness हम कितनी कहेंगे कि ये जीरो Skewed है या कोई भी यहाँ पर skewness नहीं है।
अब हमारे पास types of skewness होती हैं। अगर हमारा जो डेटा, जो भी कर्व है वो skewed है या नहीं है, उससे हमें पता चलता है, उसके टाइप्स होते हैं कुछ। देखिए ये हमारा है No skewness, यहाँ पर हमें कोई भी skewness नहीं मिल रही है। रीज़न वही कि ये left एंड right दोनों साइड से सिमेट्रिक है। जो इसका मिड पॉइंट है उससे हम इसकी मिरर इमेज दोनों साइड पे देख पा रहे हैं। इसी को हम Symmetrical curve बोलते हैं, जिसको हिंदी में हम सममित कर्व बोलते हैं। अब अगर ये सिमेट्री हमारे पास नहीं है, मतलब असिमेट्रिक कर्व है या असममित हमारा वक्र बना हुआ है, तो वो किस टाइप की होगी? वो दो टाइप की हो सकती है। फर्स्ट कि वो left साइड से, मतलब सारा डेटा जो ज़्यादातर हमारे स्टूडेंट है या ज़्यादातर डेटा है वो हमारा जो एवरेज है उसके left साइड पे लाई कर रहा है। इसको हम एक एग्जाम्पल के तौर पे देख सकते हैं कि हमने कुछ स्टूडेंट पर, सपोज कीजिए हंड्रेड स्टूडेंट पर अपना डेटा अप्लाई किया, कोई भी टेस्ट अप्लाई किया और उसका जो mean आ रहा है वो हमारा फिफ्टी ही आ रहा है, पर उस mean के बावजूद जो एवरेज आना चाहिए वो हमारा फिफ्टी आ रहा है। उस एवरेज के बावजूद हमने ये देखा कि जो ज़्यादातर बच्चे थे उनके स्कोर पचास से कम लाए कर रहे हैं। मतलब मान लीजिए टेस्ट डिफ़िकल्ट था तो बच्चों के जो स्कोर थे वो पचास से नीचे आए हैं। तो इस केस में हम कह सकते हैं कि हमारी जो skewness है यहाँ पर वो ज़्यादा स्कोर, जो फ्रिक्वेंसी है वो ज़्यादा लाई करेगी, और इसलिए हम कह सकते हैं जो skewness है वो Positively skewed है हमारा कर्व। Skewed, अब आप यहाँ पर एक कंफ्यूजन वाली चीज़ होती है कि Positively skewed हम इसे क्यों कह रहे हैं। skewness का मतलब होता है झुकाव, तो ये झुक कहाँ से रहा है? हमारे positive साइड से। जब भी हम कोई ग्राफ वगैरह बनाते हैं तो यहाँ हमारा ज़ीरो मिड पॉइंट रहता है और इधर हम प्लस देखते हैं और इधर negative माइनस देखते हैं। तो ये right साइड से हमारा skewed हो रहा है, जो ये, ये हमने दिखाया है ये यहाँ से झुकाव है इसमें, तो इसलिए हम इसे Positively skewed बोलेंगे। और दूसरा इसे बोलते हैं right skewed, क्योंकि ये right साइड से skewed है। आई होप आपको ये समझ में आ गया होगा। सिमिलरली ऐसा कर्व जो हमारा left साइड से skewed है, जैसे कि अब यहाँ पर आप देख रहे हैं ये जो कर्व है, ये कर्व हमारा left साइड से skewed है, जो इसमें झुकाव आ रहा है वो left साइड की तरफ आ रहा है, तो इसे हम left skewed कहेंगे या left skewness भी बोल सकते हैं और Negatively skewed बोलेंगे, क्योंकि जैसा अभी हमने बताया बीच में हमारा मिड पॉइंट रहता है, right साइड पे positive स्कोर्स रहते हैं एंड left साइड पे negative. तो ये हमारा negative साइड से skewed है, इसलिए इसे Negatively skewed या negative skewness भी बोलते हैं। और ये केस हमारा तब आता है जब अभी जैसे हमने एग्जाम्पल दिया था कि हमने 50 स्टूडेंट्स, कुछ 100 स्टूडेंट्स पर कोई टेस्ट अप्लाई किया और सपोज उसका एवरेज जो है वो 50 है टेस्ट का, पर ज़्यादातर बच्चे ऐसे थे जिनका जो स्कोर जा रहा था वो more than 50 जा रहा था। सपोज 100 स्टूडेंट थे तो उसमें से हमारे more than 50 यानी कि सपोज कीजिए सिक्सटी या सेवेंटी स्टूडेंट ऐसे थे जिनका स्कोर जो more than फिफ्टी जा रहा था, तो यहाँ पर उनकी फ्रिक्वेंसी लाई कर रही है, तो इसलिए हम कहेंगे कि वो टेस्ट हमारा बहुत इजी टेस्ट है और Negatively skewed है, जो डेटा आ रहा है वो हमारा Negatively skewed है। तो हमने यहाँ पर आपको एक एक एग्जाम्पल भी बता दिया positive एंड negative skewed का। इसके अकॉर्डिंग अगर हम देखें तो अगर क्वेश्चन ऐसा दे रखा है जो कि अभी लास्ट ईयर भी, अभी इस टाइम जो हमारा नेट हुआ था उसमें भी आया था कि अगर जो भी डेटा है, जो स्कोर्स हैं, अगर कोई हमारा ऐसा टेस्ट है जो बहुत इजी है, मतलब बच्चों के बहुत ज़्यादा मार्क्स आ गए उसमें, बहुत इजी टेस्ट है, तो यहाँ पर कौन सी skewness होगी हमारी? Negative skewness. अगर टेस्ट हमारा इजी है तो हमारी negative skewness होगी, और अगर टेस्ट डिफ़िकल्ट है तो वहाँ पर कौन सी skewness होगी हमारी? Positive skewness होगी, क्योंकि डिफ़िकल्ट टेस्ट होने पर बच्चों के कम मार्क्स आएंगे तो ज़्यादातर बच्चे हमारे left साइड पे राइट लाई करेंगे और ये right skewness इसलिए कहलाएगी क्योंकि झुकाव जो आ रहा है वो right साइड से आ रहा है। I hope आपको अभी क्लियर हुआ होगा जो भी हमने बताया। अब देखिए इसके अलावा हमारे कुछ mean, median, mode तीन जो है सेंटर टेंडेंसीज होती हैं वो skewness के अकॉर्डिंग चेंज होती रहती हैं। इस में आपको हमने जो रेड कलर है उससे mean को डिनोट कर रहे हैं, ग्रीन कलर की लाइन से हमने median को डिनोट किया है एंड ब्लू कलर की लाइन से हमने यहाँ पर mode को डिनोट किया है। तो देखिए जो हमारा No skewness होती है वहाँ पर mean, median एंड mode तीनों चीज़ें हमारे सेंटर पे ही लाई करती हैं, जो भी आ, हमारा नॉर्मल प्रोबेबिलिटी कर्व है उसके सेंटर पे ही लाई करती हैं। बट जो positive skewness होती है या right skewness होती है हमारे उस केस में जो हमारा mean होता है वो पहले आता है, उसके बाद में हमारा median आता है और सबसे लास्ट में mode. Mode वहाँ पर आता है जो हाईएस्ट पॉइंट होता है उस कर्व का, वहाँ पर हमारा उस लाइन पे mode हमारा लाई करता है। Mode के बाद में आता है median और median के बाद में आता है हमारा mean, जो कि सेंटर से थोड़ा सा डेविएट ज़रूर होता है। अब जो हमारा negative skewness है उसमें क्या होता है, सेंटर के right साइड पे हमारा जो mean होता है वो आता है एंड then आता है हमारा median, और जैसा positive skewness में हाईएस्ट पॉइंट पर हमारा mode आ रहा था, सिमिलरली इसके भी हाईएस्ट पॉइंट पर जहाँ पर पीक्ड पॉइंट होता है इस कर्व का, वहाँ पर हमारा mode लाई करता है, मतलब ये वाला mode हमारा कहलाएगा पीक्ड पॉइंट से अगर देखें तो। I hope आपको ये भी क्लियर हुआ होगा। इसके जो कंपैरिजन होते हैं वो ऐसे करके आते हैं कि इसमें जो हमारे स्कोर रहेंगे, जैसे यहाँ पर हमारा 50 स्कोर है मान लीजिए बीच में, और यहाँ पर हमने ज़ीरो से शुरू किया 50 और यहाँ पर हमारा 100 आया, तो उसके अकॉर्डिंग जो यहाँ पर हमारा रेड से हमने जैसे mean दिखाया है, तो positive skewness में क्या होता है, सबसे कम वैल्यू हमारी mode की होती है, mode के बाद में उससे बड़ा होता है median, एंड median के बाद में सबसे बड़ा जो वैल्यू होती है वो होती है हमारे mean की।
और इसी के अपोजिट जो रहता है नेगेटिव skewness में क्या होता है, सबसे छोटा mean होता है, क्योंकि यहाँ पर सपोज अगर 50 आ रहा है और यहाँ पर 100 आ रहा है, right साइड पे अगर 100 आ रहा है, उसी के अकॉर्डिंग हम देख, देखते हैं तो सबसे छोटी वैल्यू होती है वो mean की होती है, उससे बड़ा रहता है median, एंड सबसे बड़ा जो इस, इस केस में होता है नेगेटिव skewness में वो होता है हमारा mode. I hope, I hope आपको ये सारा क्लियर हो गया होगा। चलिए अब kurtosis देखते हैं। kurtosis को हिंदी में बोलते हैं वक्रता। वक्रता का अर्थ वक्र के नुकीले व चपटेपन से है। Kurtosis is the characteristics of being flat और पीक्ड। कोई भी हमारा कर्व है वो कैसा है, जैसे ये हमने दिखाया है यहाँ पे नॉर्मल कर्व है, इसके जो ऊपर वाला पॉइंट है वो पीक्ड है, मतलब ऊपर तक ऐसे करके जा रहा है, फ्लैट जा रहा है या फिर नॉर्मल है। यही चीज़ हमारी क्या कहलाती है, kurtosis कहलाती है। Kurtosis is a measure of whether the data are heavily tailed और right tailed, right tailed relative to a normal distribution. ये जो है हमने ये बताया कि kurtosis is a measure of whether the data heavy tailed और light tailed relative to a normal distribution. जैसे हमारा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है तो ये इसकी टेल्ड कहलाती है, right एंड left. तो अगर हमारा जो डेटा है वो लाइट टेल्ड है, मतलब ऐसे करके जो जा रहा है, ठीक है, तो ये हमारा क्या कहलाएगा, यहाँ पर पीक्डनेस यहाँ पर ज़्यादा होगी। और अगर हैवी टेल्ड है, मतलब अगर हम इसे किसी और कलर से आपको बना के दिखाते हैं, अगर जो हमारा डेटा है वो हैवी टेल्ड है तो क्या होगा, यहाँ पर जो है ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूशन के वो पॉइंट्स लाया करेंगे, ये हैवी टेल्ड हो जाएगा यहाँ पे, तो ये हमारा दूसरा टाइप ऑफ kurtosis कहलाएगी, जिसको अभी हम आगे आपको बताएंगे। अब देखिए इसको जो कैलकुलेट करने का तरीका होता है वो हम फॉर्मूला होता है इसका के यू, इसको रिप्रेजेंट करते हैं के यू से। फॉर्मूला होता है Q upon P ninety minus P ten. ऊपर जो है क्यू वो हमारा क्वार्टाइल डेविएशन है, नीचे पी नाइन्टी माने ninety percentile and P ten माने टेन परसेंटाइल, ये हमें दे रखे हैं। अगर ये वैल्यू हमें किसी भी डेटा की पता है तो हम उसकी kurtosis को पता कर सकते हैं। ये एक तरीका है kurtosis को पता करने का, इसके अलावा भी काफ़ी सारे फॉर्मूले होते हैं और इस फॉर्मूले को हम बोलते हैं percentile coefficient of kurtosis. I hope ये वाली जो इन्फॉर्मेशन है ये भी आपके लिए बहुत हेल्पफुल रहेगी। इस फॉर्मूले को बोलते हैं परसेंटाइल कोफिशिएंट ऑफ kurtosis, जो हम के यू की हेल्प से निकालते हैं। ये काफ़ी बार कभी-कभी नेट में और कुछ एग्जाम्स में पूछा जाता है, तो आप इसको याद रखिएगा। I hope आपको आज का वीडियो समझ में आया होगा। अगर आपको अच्छा लगा देन प्लीज़ लाइक कीजिए। आपकी कोई भी डाउट है हमें कमेंट करके बताइए, हम आपकी उस प्रॉब्लम को जो भी डाउट है उसको सॉल्व करने का पूरा ट्राई करेंगे। और जो हमारा लाइव सेशन होता है वो every Tuesday and Friday ten thirty P M होता है, तो उसको भी जो आप उस टाइम पर भी अवेलेबल होने का ट्राई करिए, जिससे कि आपके जो भी डाउट्स हैं हम उस समय भी क्लियर कर सकें। And please like this video, share this video and subscribe our channel अगर आपने अब तक नहीं किया है तो। Thank you.